कौन सा बेहतर है, Manual या automatic transmission? हम्म, ये एक बहुत ही दिलचस्प सवाल है। ये वाद विवाद पिछले सात दशकों से चल रहा है। Manual और automatic transmission पूरी तरह से अलग अलग तकनीक हैं, जो विभिन्न configuration और सिद्धांतों का उपयोग करते हैं। एक साधारण gear जोड़ी पर आधारित है, जबकि दूसरा एक Planetary gear सेट पर आधारित है। एक torque converter का उपयोग करता है, जबकि दूसरा एक clutch पैक का उपयोग करता है। हम इस वीडियो में इन तकनीकों की तार्किक तुलना करेंगे, लेकिन पहले आइए ट्रांसमिशन के बुनियादी विज्ञान को समझें। एक आंतरिक कंबशन इंजन केवल एक निश्चित गति सीमा के दौरान उपयोगी टॉर्क और शक्ति का उत्पादन करता है। आईसी इंजन की इस अंतर्निहित समस्या के कारण सीधे उन्हें इंजन से जोड़ने के द्वारा ड्राइव व्हील गति को नियंत्रित करना एक चतुर विचार नहीं है। इस तरह के दृष्टिकोण से इंजन को बहुत कम दक्षता मिलेगी, बल्कि हमें बीच में एक ट्रांसमिशन की आवश्यकता है ताकि इंजन का आरपीएम हमेशा अधिकतम दक्षता रेंज में हो सके। ट्रांसमिशन ड्राइव पहियों की गति भिन्नता का ख्याल रखता है। सबसे पहले आइए देखें कि Manual transmission में गति भिन्नता कैसे प्राप्त की जाती है। Manual transmission gear जोड़े का एक संग्रह है। इसके तीन खंड हैं, इनपुट, इंटरमीडिएट शाफ्ट और आउटपुट। इनपुट इंटरमीडिएट शाफ्ट से जुड़ा हुआ है, इसलिए इंटरमीडिएट शाफ्ट हमेशा एक स्थिर गति से घूमता है। इंटरमीडिएट शाफ्ट तब आउटपुट gear सेट से जुड़ा होता है। आप देख सकते हैं कि विभिन्न gear अनुपात के कारण आउटपुट gear अलग-अलग गति से चालू होंगे। हालाँकि आउटपुट gear आउटपुट शाफ्ट के साथ तय नहीं होते हैं और आप आउटपुट gear और शाफ्ट के बीच एक अंतर भी देख सकते हैं। यदि हम शाफ्ट में केवल एक आउटपुट gear जोड़ सकते हैं तो शाफ्ट में जुड़े हुए gear की गति होगी। मुख्य शाफ्ट के gear में सिंक्रोनाइजर कोन टीथ की व्यवस्था है। एक हब शाफ्ट से जुड़ा हुआ है और इसके ऊपर एक स्लीव स्लाइड्स है। बस इस स्लीव को घुमाकर आप gear और शाफ्ट को जोड़ने में सक्षम हो जाएँगे। ये एक साधारण मैकेनिज्म की तरह लग सकता है, हालाँकि एक वास्तविक ऑपरेशन के दौरान हब और gear अलग-अलग गति से घूमते रहेंगे और स्लीव gear कनेक्शन संभव नहीं है अगर वो ऐसा करते हैं। सबसे पहले चलिए उनकी गति समान बनाते हैं। इसके लिए हमें बिजली प्रवाह को ट्रांसमिशन तक बंद करना होगा। clutch पैक का उपयोग यहां आता है। clutch पैक को अलग करके gear सेट में बिजली का प्रवाह बंद हो जाता है। अब घर्षण कोन के साथ एक सिंक्रोनाइजर रिंग स्लीव के साथ gear की गति से मेल खाने में मदद कर सकता है।
जब कोई बिजली प्रवाह नहीं है तो गियर के खिलाफ सिंक्रोनाइजर रिंग को धक्का देने से गियर की गति को हब से मेल खाने में मदद मिलेगी। अब हमें एक सहज संबंध मिल सकता है। कनेक्शन के बाद clutch पैक लगे हुए हैं, इसलिए हर बार जब आपको गियर बदलने की आवश्यकता होती है तो आपको क्लच को अलग करना होगा। ये भी गियर बदलने के दौरान बिजली विच्छेदन और एक संबद्ध स्पीड ड्रॉप का मतलब है। यही कारण है कि एक Manual transmission ड्राइव कभी भी एक सहज अनुभव नहीं है। अब देखते हैं कि automatic transmission manual transmission से अलग कैसे है। Automatic transmission manual transmission में बिजली विच्छेदन समस्या को दूर करने के लिए विकसित किया गया था और ये एक साधारण gear जोड़ी के बजाय Planetary gear सेट का उपयोग करता है। आप देख सकते हैं कि एक Planetary gear सेट में दो इनपुट और एक आउटपुट है। Automatic transmission का मूल सिद्धांत सरल है, बस इन दो इनपुट गति में भिन्नता है और आपको अलग-अलग आउटपुट गति मिलेगी। इस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए आइए एक और Planetary सेट शुरू करें। दूसरे सेट का आउटपुट पहले सेट के इनपुट में से एक के साथ जुड़ा हुआ है। सरल शब्दों में दूसरे सेट का कैरियर और पहले सेट का रिंग गियर एक एकल इकाई है। ये एक दिलचस्प तंत्र बनाता है और सबसे सरल automatic transmission संभव है। रिंग गियर्स की गति को रोकने के लिए दो clutch पैक पेश किए जाते हैं। जब clutch पैक दबाया जाता है तो संबंधित रिंग गियर स्थिर रहेगा और कैरियर घूमेगा। जब पहला क्लच दबाया जाता है तो हरी रिंग गियर स्थिर होता है और हमें पहला गियर मिल जाएगा। अगर हम हरी रिंग गियर को चालू कर सकते हैं तो आउटपुट गति बढ़ जाएगी। इसे प्राप्त करने के लिए आपको पहला क्लच छोड़ना होगा और दूसरा क्लच संलग्न करना होगा। ग्रीन रिंग गियर घूमेगा क्योंकि ये दूसरे सेट के कैरियर से जुड़ा हुआ है। ये ध्यान देने योग्य है कि पहला क्लच उसी समय छोड़ा जा रहा है कि दूसरा क्लच लगा हुआ है, इसलिए पावर ट्रांसमिशन में कोई नुकसान नहीं है। दो Planetary के सेट की व्यवस्था के साथ चार अलग-अलग आउटपुट गति संभव है। इसका विवरण जानने के लिए automatic transmission पर हमारा विस्तृत वीडियो देखें। श्रृंखला में तीन Planetary gear सेट का उपयोग करके हम छह अलग-अलग गति और एक रिवर्स प्राप्त करने में सक्षम होंगे। Automatic transmission की सुंदरता यह है कि उचित दो clutch पैक को एंगेज कर हम विभिन्न आउटपुट गति प्राप्त कर सकते हैं।
अब चलिए हम इन दोनों तकनीकों की सीधे तुलना करते हैं। जैसा कि automatic transmission में चर्चा की गई है, बिजली प्रवाह में कोई अब्रप्शन नहीं है, इसलिए आपको एक सुगम ड्राइविंग का अनुभव प्राप्त होगा। Automatic transmission का कंप्यूटर नियंत्रित संचालन ड्राइविंग को और भी सरल बनाता है। ये स्पष्ट है कि Manual transmission तकनीक Automatic की तुलना में बहुत सरल है, इसमें कम कंपोनेंट्स हैं और मरम्मत करने के लिए आसान है। दूसरी ओर automatic transmission एक टाइटली पैक्ड व्यवस्था है। जब भारी शुल्क संचालन की बात आती है तो Manual प्रसारण अधिक ड्यूरेबिलिटी प्रदान करता है। इस कारण से लगभग 80% भारी शुल्क वाले ट्रक Manual transmission का उपयोग करते हैं। जिस तरह से Automatic और Manual transmission ब्रेक लगाने की स्थिति को संभालती है, वो काफी अलग और दिलचस्प है। Manual transmission ड्राइविंग में ब्रेक पैडल को दबाने से पहले क्लच पैडल को पूरी तरह से दबाया जाना चाहिए। इस तरह इंजन रोटेशन और व्हील रोटेशन पूरी तरह से अलग हो जाते हैं और पहिया का अचानक बंद हो जाना इंजन में संचारित नहीं होगा। हालांकि automatic transmission कार में क्लच पैडल नहीं है, इसलिए ट्रांसमिशन से इंजन रोटेशन को अलग करने के लिए torque converter का उपयोग किया जाता है। ये एक फ्लूइड कपलिंग है जिससे फिसलन होती है, इसलिए एक torque converter clutch pedal की आवश्यकता के बिना स्वतः प्रसारण को ब्रेकिंग परिदृश्य को संभालने में मदद करता है। हालांकि एक torque converter एक अच्छा गर्मी जनरेटर है जो बदले में वाहन की दक्षता कम कर देता है। नतीजतन automatic transmission वाहन Manual वाहनों की तुलना में कम ईंधन कुशल हो जाते हैं। हालांकि आधुनिक टॉर्क कन्वर्टर्स ने इस समस्या को दूर कर दिया है। यह हमारी आशा है कि अगली बार जब आप एक फोर व्हीलर खरीदने की योजना बनाएंगे तो आप अपनी आवश्यकताओं के अनुसार उचित ट्रांसमिशन तकनीक का चयन करने में सक्षम होंगे। डीएसजी ट्रांसमिशन पर हमारे वीडियो को जरूर देखें, जिसमें Automatic और Manual transmission संयुक्त की सबसे अच्छी विशेषताएं हैं। कृपया patreon.com पर हमारा समर्थन करें और मूल अंग्रेजी चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।